हेलो दोस्तों, आज मैं आपको जो कहानी सुनाने जा रही हूँ, ये कहानी है सोने और चांदी के लहेंगों की नदी की तो चलिए दोस्तों, देखते हैं आज की ये कहानी एक गाउ में आली अपने माधा पिता के साथ रहती थी उसके पिता देश के एक स्रैनिक थे, वो छुट्टियों में ही आया करते थे एक बार उसके पिता राकेश छुट्टियों में अपने घर आये हुए थे पूरा परिवार बहुत खुश था पिता जी, अब आप हमें छोड़कर बिल्कुल नहीं जाएंगे ना हमें आपके बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता पिता जी देखो बेटा, जैसे तुम मेरी बेटी हो, वैसे ही मैं इस देश का बेटा हूँ मेरी मा को मेरी जरूरत है बेटा, इसी दिये मुझे जाना ही होगा आलिये थोड़ा उदास हो जाती है अच्छा ठीक है, लेकिन आज शाम को आप मुझे मेले घुमने ले चलेंगे ठीक है बेटा, आज हम सब मेले घुमने चलेंगे अपने पिता की ये बार सुनकर आलिया बहुत ही जाद़ खुश हो जाती है शाम को तीनों मिलकर मेले घुमने जाते हैं और सभी गहुत इंच्छा करते हैं कुछ दिनों बाद आलिया का जन्म दिन आता है बेटा, इस बार मैं तुम्हारे जनम दिन पर तुम्हें एक बहुत अच्छा गिफ्ट देने वाला हूँ हाँ हाँ, मुझे पता है पिता जी आप हमेशा की तरह इस बार भी अपना गिफ्ट मुझे कूरियर ही करेंगे अरे बेटा, मैं इस बार तुम्हारे जनंदी पर तुम्हारे साथ रहूंगा और तुम्हारे साथ ही एक बहुत बड़ा सा केक भी काटूंगा अपने पिता की ये बात सुनकर आलिया बहुत ज़्यादत खुश हो जाती है और कुछ दिनों बाद आलिया का जन्म दिन आ जाता है दोनों माता पिता आलिया के कमरे में आती है वाव पिता जी, कितने सालों बाद आए हैं आपने रे जिनम दिन पर आज शाम को हम दोनों एक साथ केज काटिंग एंगे आलिय के पलब बोलते ही उसके पिता के मुबाईल पर एक कॉल आता है येस सर मेजर राकेश सिंग दुश्मनों ने हमला कर दिया है इसी लिए तुम्हारी छुट्टी कैंसल की जाती है जल्दी से जल्दी बॉर्डर पर कहुंचो येस सर मैं अभी के अभी आता हूँ इतना कहकर राकेश मोन काड़ देता है बेटा मुझे अभी जाना होगा अगली बार जब मैं आऊँगा तो तुम्हारे लिए एक बहुत बड़ा गीश्ट लेकर आऊँगा अपने पिता की ये बास्वन कर आलिया रोने लग जाती है आपने तो कहा था कि हम साथ में मिलकर केक काटेंगे बेटा देश को अभी मेरी जरूरत है इसलिए मुझे अभी के अभी जाना होगा बेटा तुम मेरी बेटी हो इसलिए मासूम नहीं वहादुर बनूँ इतना कहकर राकेश वहां से चला जाता है धीरे धीरे इसी तरहा पूरे दो साल बीच जाते हैं लेकी ना ही राकेश आता है और ना ही राकेश का फोन आता है मा पिता जी कब आएंगे जल्दी आएंगे बेटा अभी उन्हें बहुत सारा काम है सारा काम जैसे ही खत्म हो जाएगा तो वो हमारे पास आ जाएंगे एक दिन दोनों मा बेटी सामान लेने बाजार जाती है के तभी अरे देखो तो इसे कैसे बंठन के घूम रही है इसके पती को ना आये हुए पूरे दो साल हो गए है हमें तो लगता है बेचारा युद में ही मारा गया है खबरदार अगर मेरे पती के बारे में एक भी शब्द बोला तो आंटी आपको शर्मानी चाहिए अरे ये तो पागल हो गई है जब भी गाउमाले राकेश के बारे में कुछ बोलते थे तो दोनो माई बेटी बहुत ही जादर गुस्षा हो जाती थी और उनके साथ लड़ाई करने लग जाती थी इसी लिए अब गाउं में कोई भी उन दोनों से बाद भी नहीं करता था धीरे धीरे उनके सारे बच्चे हुए पैसे तकरीबन खत्म हो चुके थे और घर का राशन भी कुई तरह से खत्म हो चुका था आरिया की मा सोनाली काम मांगने के लिए गाउं में जाती थी लेकिन कोई भी उसे काम नहीं देता था वो बेचारी उदास वोकर अपने घर लोटाती थी घर का सारा राशन खत्म हो गया है पैसे भी खत्म हो गये है अब मैं अपनी पिटिया को क्या खिलाऊंगी आरिया के पिता जी आप कहा है आप कम से कम एक फोन तो कीजिए सभी गाउं वाले बोलते हैं कि आप नहीं रहें लेकिन मेरा दिल बोलता है कि आप अभी भी हैं मेरे साथ है आरिया की मा सोनाली गाउं के सेट रतन लाल के पास जाती है सेट जी मुझे थोड़ा पैसा उधार दे दीजिए जैसे ही आलिया के पिता जी आएंगे मैं आपका सारा पैसा दे दूँगी अरे बिलकुल बिटिया बिलकुल मैं तुम्हें यहाँ पैसे ही देने के लिए तो बैठा हूँ लेकिन बेटा बदले में मैं तुम्हारे घर के कागज लूँगा जैसे ही तुम मेरे पैसे वापस कर दोगी मैं तुम्हें तुम्हारे कागज वापस कर दूँगा फोनाली अपने घर के कागज रतन लाल के हाथ में दे देती है इसी तरह काफी दिन भी जाते हैं एक दिन रतनलाल सीधा उनके घर पर पहुँच जाता है सुनो बेटा जल्दी से अब ये घर खाली कर दो तुम्हारा दिया हुआ समय अब पोड़ी तरह खत्म हो चुका है अब ये घर सिर्फ मेरा है सिर्फ और सिर्फ मेरा भाई साहब मेरे पती आज आएंगे तब हम आपके पैसे दे देंगे अभी हमें हमारे घर से मत निकालिये हम दोनों मा बेटी कहा जाएंगे भाई साहब अरे तुम्हारा पती तो मर चुका है वो यहाँ कैसे आएगा अब जल्दी से घर खाली कर दो नहीं तो मैं अपने आदमीयों को बुला लूँगा दर के मारे दोनों मा बेटी घर खाली कर देती हैं और चलते चलते एक जंगल में पहुच जाती है मा मैं आर आगी नहीं चल सकती मा वैसे हम जा कहा रहे हैं मा ये तो मुझे भी नहीं पता बेटी कि हम जा कहां रहे हैं ये सब मेरी वज़ा से हुआ है अगर मैं घर के कादर सेट को नहीं देती तो आज हमें इस तरह से जंगल में नहीं भटकना पड़ता कोई बात नहीं मा आप यहां बैठ जाईए और आराम से सोचिए कि आगे हमें अब क्या करना है दोनों मा बेठी एक पेड के नीचे पैठ जाती है और उसकी मा की आख लग जाती है मा को बहुत भूप लगी होगी मा के जागने से पहले उनके लिए जंगल से कुछ फल लेकर आती हूँ मा बहुत खुश हो जाएंगी आलिया जंगल में फल लेने जाती है तभी आलिया को एक गुफा दिखाई देती है वो सोचती है लगता है इस घर में कोई रहता होगा मैं अंदर जाकर उसे खाना मानती हूँ फिर आलिया उस गुफा के अंदर चली जाती है कोई है मेरी मदद कीजिए प्लीज हमें थोड़ा खाना दे दीजिए चलते चलते आलिया गुफा के दूसरी और से बाहर पहुँच जाती है तभी वो देखती है कि उसके सामने सोने और चानी के लहंगों की नदी थी अरे वा कितनी सुन्दर लहंगे की नदी है मैंने ऐसी नदी तो आज से पहले कोधी भी नहीं देखी आओ बिटिया बताओ मैं तुम्हारी क्या सहायता कर सकती हूँ आलिया उस नदी को वो सारी बाते बताती है बिटिया मैं तुम्हें एक सोने का लहंगा देती हूँ इससे तुम्हारी सारी समस्याय दूर हो जाएंगी जादूई सोने की लहगे की नदी अपने जादू से एक जादूई सोने का लहगा प्रकट करती है बिटिया ये जादूई सोने का लहगा है तुम इससे जो भी मागोगी ये तुम्हे वो सब देगा अब तुम जल्दी से इसे लेकर यहां से चली जाओ सोने की लहगे की नदी के अपना कहने पर भी आलिया वही पर उदास खड़ी रहती है क्या हुआ बिटिया तुम्हें जादूई सोने का लहंगा नहीं चाहिए क्या नहीं मुझे ये सोने का लहंगा नहीं चाहिए करने चाहती हैं तो मेरे पिताजी को ढू़ने में मेरी मदद कीजिए बीटिया इसमें तुम्हारी मदद मेरी छोटी बहन यानि जादूई चान्दी के लहके की नदी करेगी तुनों लड़की तुम मेरे अंदर आओ मैं तुम्हें तुम्हारे पिताजी के पास ले चलती हूं। आलिया चांदी वाली लहंगे की नदी के अंदर चरी जाती है। वो उसे इस घर के पास ले जाती है। आगे का रास्ता बहुत खतरनाक हो सकता है बिटिया, मैं तुम्हें कुछ शक्तियां देती हूँ, जिससे तुम उस खत्रे का सामना कर सकोगी। फिर चान्दी वाली लहगे की नदी उसे कुछ शक्तियां देती है फिर आलिया उस घर में प्रवेश करती है और देखती है कि उसके पिताजी को कुछ दुश्मनों ने कैद कर रखा था आलिया सीधे दुश्मनों के पास जाती है मैं कहती हूँ मेरे पिताजी को छोड़ दो नहीं तो तुम्हारे साथ बहुत गलत होगा आलिया की ये बात सुनकर सभी दुश्मन जोर-जोर से हसने लगते हैं ए चुटकी जल्दी से यहां से वापस चली जा नहीं तो तुझे भी तेरे बाप के साथ बान दिया जाएगा ये तुटकर आलिया को बहुत गुस्ता आ जाता है और वो अपने शक्तियों से सभी दुश्मनों की खुब पिताई करने लग जाती है और अपने पिता को छुड़ा कर बाहर ले आती है दोनों बात बेटी जादूई सोने और चांदी की लेंगे की नदी का संदे आत करते हैं फिर जादूई सोने के लेंगे की नदी उन्हें एक जादूई सोने का लेंगा देती है और फिर वो वहाँ से चले जाते हैं सोनाली आलिया और अपने पती को देखकर बहुत ही जादा खुश हो जाती है फिर आलिया अपनी मा को वो सारी बाते बताती है उसके बाग से जादोई सोने के लहंगे की नदी के द्वारा दिये गए जादूइ सोने के लहंगे से वो अपना एक सुन रखता घर बना लेते हैं और खुशी-खुशी उन धर में रहने लग जाते हैं है रो दोस्तों आज मैं आपको जो कहानी सुनाने जा रही हूँ ये कहानी है सोने चादी के लहंगो की नदी की तो चलिए दोश्तों देखते हैं आज की ये कहाने एक गाउ में शुमाइला नाम की एक लड़की अपने पापा और सौतेली मा के साथ रहती थी उसकी मा के जाने के बाद उसके सौतेली मा उसे बिख्षी पसंद नहीं करती थी उसके सौतेली मा की एक बेटी भी थी जिसका नाम पीना था सौतेली मा हर रोज शुमाइला से घर कर सारा काम करवाती थी और अबले में उसे खूब मारती थी एक दिन उसके पाप शहर से वापस आते हैं सुन शुमाईला जा आपने पापा के लिए चाय बना कर लेया अरे रुको बेटा अपना गिफ्ट तो लेती जाओ उसके बाद पापा उन सभी को गिफ्ट देती है शुमाईला के गिफ्ट में एक बहुत सुन्दर सी सैंडल निकलती है वाव पापा ये तो बहुत सुन्दर सेंडल है आपका बहुत बहुत धन्यवाद पापा अरे धन्यवाद किस बात का बेटी तुम तो मेरी बेटी हो उसकी सौतेली मा ये सब देखकर बहुत ही जादा गुस्सा हो जाती है आपको इतना खर्च करने की क्या जरूरत थी कल ही तो मैंने इसे टीना के पुराने सेंडल्स दिये थे ये कही नहीं आती जाती, भला इसे नई सेंडल्स की क्या जरूरत अरे कोई बात नहीं, मैं सभी के लिए गिफ्ट लाया हूँ अगर मैं अपनी बिटिया के लिए गिफ्ट नहीं लाता तो अच्छा लगता है क्या ये भी तो मेरी ही बेटी है ना देखो ये फालतू का फिजूर का खर्चा मत किया करो समझे हम उसे अपने घर में रख रहे हैं खाना खाने को भी दे रहे हैं इतना ही बहुत है ये सब काम नहीं कर रहे हम जो इसके लिए गिफ्ट भी लाते रहेंगे पहले ही अतनी महगाई हो रखी है ये तुम कैसी बाते कर रही हो अगर यही सब चलता रहा तो मैं अपनी बिटिया को लेकर माई के चली जाओंगी और वापस कभी भी नहीं आऊंगी फिर रहना तुम अकेले अपनी बिटिया के साथ पापा आप मेरी बज़ा से लड़ाई जगड़ा ना करें टीना ये सेंडल तुम रख लो मेरे पास तो तुम्हारी बहुत सारी पुरानी सेंडल सें मुझे इसकी सरूरत नहीं है बहन इतना कहकर शुमाईला वहां से चली जाती है एक दिन अरे बेटा टीना मेरा गला सूख रहा है मुझे पानी ला कर दे बेटा अरे बेटा पानी ला बेटा मेरा दम खुट रहा है लेकिन तीना अपनी मा की अवास पर बेखुल भी ध्यान नहीं देती और अपने कमरे में ही सोती रहती है अरे लगता है मा को प्यास लगी है उन्हें पानी दे देती हूँ शुमाईला पानी लेकर अपनी सौतेली मा के पास जाती है ये लेजिए मा पानी पी लेजिए उसकी पाल से खीच करें चाटा माती है अपने गंदे हाथों से मेरे लिए पानी लाने की तुने हिम्मत भी कैसे की मैंने पानी लाने के लिए अपनी बेटी को कहा था बड़ी आई मुझे पानी पिलाने वाली मा आपकी तवियत खराब हो रही थी इसलिए पानी लाने से पहले मैंने अपने हाथ अच्छे से धोय थे मेरे हाथ देखो बिलकुल साफ है मा और टीना तो अपने कमरे में सो रही थी वो पानी कैसे लाती आपके लिए मा तभी वहाँ पर टीना आ जाती है आरे क्या बात है इतना शोर क्यों मचा रखा है सोने क्यों नहीं दे रहा कोई मुझे आरे मेरी बीटिया जा सो जा अंदर जाकर माव कर दे बेटा मैं थोड़ा उच्छा बोल रही थी जा बेटा जा अंदर जाके सो जा अब मैं घर में बिल्कुल भी शोर नहीं होने दूंगी धरासल ये काम छोरना लायक अपने गंदे हाथों से में लिए पानी लेकर आई थी इसलिए मुझे थोड़ा गुस्सा आ गया था जा बेटा जा तू अंदर जाकर सो जा और तो महरानी यहाँ खड़ी खड़ी क्या कर रही है वहाँ सारे गंदे कपड़े रखे हुए है उसे धो कर ले आ कुए पर से शुमायला कपड़े धोने के लिए बाहर कुए पर चली जाती है और वहाँ बैठ कर कपड़े धोने लगती है फिर कपड़े धोकर वो उन कपड़ों को कुए के किनारे रख देती है तभी उसकी सौतेली मा की एक साड़ी कुए के अंदर गिर जाती है हे भगवान मा की इतनी महगी साड़ी तो कुए के अंदर गिर गई अब मैं क्या करूँ? सौतेली मा तो मुझे मार डालेंगी इस तरह खड़ी क्यों है कपड़े धूल गए क्या सारी कपड़े और मेरी वो ब्रैंडड़ साड़ी कहा है जो तेरे पापा लेकर आये थे मेरे लिए मा, वो, वो, वो साड़ी अरे, ठीक से बोल मा, आपकी साड़ी कुए में गिर गई मा मुझे माफ कर दो मा मैंने जाज मुझकर नहीं गिराई कल मुही, तूने मेरी ब्रैंड़ेट साड़ी कुए में फेट दी तो फिर यहाँ खड़ी-खड़ी क्या कर रही है कुए में कैसे जा सकती हूँ, अगर मैं कुए में कूद गई तो मैं मर जाओंगी न मा अगर तू मेरी साड़ी लेकर नहीं आई, तो मैं तुझे जिन्दा ही छोड़ूंगी एतना कहकर उसकी पते ली मा उसे कुए में धक्का दे देती है बचाओ, बचाओ मुझे, बचाओ बीना साड़ी लिये बाहर मत आ जाना, साड़ी नहीं मिले तो वही डोग कर भी जान दे देना इतना कहकर सौते ली मा वहां से चली जाती है थोड़ी दिर बाद शुमाइला को होश आता है तो वह देखती है कि शुमाइला एक अलगी दुनिया में थी और वो दुनिया बहुत खुबसूरत दुनिया थी अरे वा, कुए की नीचे इतनी अच्छी दुनिया होती है मा ने ये बात मुझे पहले क्यों नहीं बताई अब मैं जल्दी से सबसे पहले उस साड़ी ढूंटी हूँ उसके बाद वो साड़ी सोतेली मा को दे दूंगी शुमाइला साड़ी ढूंडने के लिए थोड़ा आगे चलती है तो उसे वहाँ पर एक घायल बिल्ली मिलती है अरे, ये बेचाली तो घायल है मुझे इसकी मदद करनी चाहिए शुमाइला उस बिल्ली के पास जाती है और आसपास से जड़ी बूटियों के पत्ते तोड़ कर उसके उपर लगा देती है और फिर से थोड़ा आगे बढ़ती है आगे बढ़ते ही उसे एक बूड़ी औरत बेहोशालत में मिलती है शुमाइला भाग कर उस बूड़ी औरत के पास जाती है और उस बूड़ी औरत को होश मेलाती है दादी जी, आप ठीक तो हो ना, क्या हुआ था आपको बेटा, मुझे घर तक छोड़ दो बेटा मुझे से चला नहीं जाएगा अकेले शुमाइला उस बूड़ीया को उसके घर तक छोड़ देती है पर शुमाइला देखती है कि उस बूड़ीया के घर में कोई भी नहीं था अरे दादी जी आपके घर में तो कोई भी नहीं है मैं काम करती हूँ आपके लिए खाना बना देती हूँ आपको भूख लगी होगी ना शुमायला उस बुड़ी अम्मा की सेवा करती है और उसके घर का सारा काम करती है कुछ दिनों बाद वो बुड़िया पूरी तरहां से स्वस्थ हो जाती है अरे वा दादी तो पूरी तरहां से ठीक हो गई है मुझे अब चलना चाहिए तभी देखते ही देखते वो बुड़ी दादी एक परी के रूप में बदल जाती है और शुमायला से बोलती है रुको बेटा मैं एक परी हूँ मैं तुम्हारी परिक्षा ले रही थी मैं अच्छे और नेक लोगों की मदद करती हूँ और तुम तो बहुत अच्छी हो क्या बात है बेटा तुम इतना परिशान क्यों रहती हो उसके बात शुमायला अपनी सौतेली मा के बारे में उस परी कुछ रख कुछ बता देती है तुमने मेरी एतनी सेवा की बेटी इसके बदले मैं तुम्हे कुछ देना चाहती हूँ फिर परी शुमायला को जादूए सोने चांदी के लहंगो की नदी के पास ले जाती है बेटा ये जादूए सोने चांदी के लहंगो की नदी है यदि तुम इस सोने वाली नदी में जाओगी तो तुम्हे खूब सारी धंदौलत मिलेगी और अगर चान्दी वाली लहएंगे की नदी में जाओगी तो तुम्हें तुम्हारी सौतेली मा की वो साड़ी मिलेगी अब बताओ बेटी तुम्हें कहा जाना है परी जी मुझे धंदोलत नहीं चाहिए क्योंकि मेरा इस दुन्या में कोई भी नहीं है मेरी सौतेली मा और पापा ने मुझे अपने पास रखा हुआ है मुझे रहने के लिए एक घर दिया है मा को वो साड़ी बहुत पसंद है परीजी इसलिए मुझे वो सिर्फ साड़ी दे दीजिए मैं यहाँ पर सिर्फ वो साड़ी ही लेने आई हूँ वह बेटा तुम बहुत इमानदार लड़की हो जाओ चांदी वाली नदी में प्रवेश करो शुमायला चांदी के लहंगे वाली नदी के अंदर चली जाती है वहाँ जाते ही शुमायला बहुत ही जादा खुद सूरत हो जाती है और उसके कपड़े जादूई सोने के कपड़ों में बदल जाते हैं और उसे खूब सारी धन दौलत भी मिलती है बेटा तुम बहुत ही इमानदार रड़की हो इसलिए तुम यहां से बिलकुल सही सलामत वापस जाओगी उसके बाद पड़ी अपनी जादूई छड़ी से शुमाईला को धन दौलत के साथ भूए के ऊपर भेज देती हैं शुमाईला खुशी खुशी अपने सोतेली मा के पास जाती है सच सच बता लड़की इतनी धन दौलत कहां से लेकर आ रही है तू उसके पास शुमाला अपनी सौतेली मा को वो सारी बाते बता देती है अरे लड़की तू तो बिल्कुल पागल है जादूई सोने की नदी में तू क्यों नहीं गई उस नदी में देख अब हम जाएंगे चल बेटा टीना तुझे पाता है ना हमें बहुत सारी धान दौरत लेनी है तू जल्दी से उस कुए में जा और जादूई सोने की लहंगेवारी नदी में ही जाना सीधा उसके पास सोतेली मा अपनी पेटी टीना को उस कुए के अंदर धब कर दे रहती है वो कई दिनों तक इंतिजार करती रहती है लेकिन टीना वहां से वापस नहीं आती और आखिरकार उसके सोतेली मा को उसकी करनी का फल भी मिल जाता है हेलो दोस्तों आज मैं आपको जो कहाने सुनाने जा रही हूँ ये कहानी है सोने चांदी के जादोई लहंगे की नदीगी तो चलिए दोस्तों देखते हैं आज की ये कहानी एक गाउ में सुहानी नाम की एक लड़की अपनी मा उर्वशी के साथ रहती थी कुछ समय पहले उसके पिता ने सीमा नाम की एक औरत से दूसरी शादी कर ली सीमा का पहले से ही एक बेटा था जिसका नाम रितेश था सुहानी के पिता शहर में काम करते थे और सारी तनख्वा अपने दूसरी पत्नी सीमा को दिया करते थे सीमा उन दोनों मा बेटी को नौकरानी की तरहा रखती थी सुहानी दिखने में बहुत खुबसूरत थी और सीमा का बेटा रितेश बेकुल भी खुबसूरत नहीं था लेकिन उसे स्टाइल मारने का बहुत शौक था वो तरहां तरहा के प्रोड़क्ट का प्रयोग करता था एक दिल वो अपने कम्डे में एक क्रीम लगा रहा था कि तभी वहाँ पर सुहानी आ जाती है और वहाँ आकर काम करने लग जाती है और रितेश को क्रीम लगाते हुए देख लेती है अरे वहाँ भाईया कितनी अच्छी क्रीम है मुझे भी थोड़ी सी क्रीम दे दो मैं भी अपने चेहरे पर लगाना चाहती हूँ नौकरानी की बच्ची मेरे सामने हमेशा भिकारियों की तरह हाथ मत फैलाय कर मुझे अपनी कोई भी चीज तुझे देना बिल्कुल पसंद नहीं है बेशक वो चीज मैं कूड़े में फेक दूँगा लेकिन तुझे कभी नहीं दूँगा जा यहां से मेरा दिमाग मत खराब कर तभी वहाँ पर सीमा आ जाती है औरे क्या हुआ बेटा चिला क्यों रहा है देखो न मा ये भीकारन जब देखो मेरे सामने हाथ फैलाती रहती है आज मुझ से मेरी क्रिम मांग रही है इतनी महेंगी और ब्रैंडेट क्रिम मैं इसे दूँगा क्या क्यों रधिकारन तूने और तेरी मा ने हमारे सर में दर्ध क्यों कर रखा है जादा ही शौक है क्रिम लगाने का तो अपनी मा को बोल पैसे कमा कर लाएगी फ्री का खाना खाने की तुम्हें आदत पड़ चुकी है क्यों आंटी आप कौन सा कमा कर लाती हो आपको भी तो सारे पैसे मेरे पिता जी देते हैं उन पैसों पर हमारा भी हक है आप दोनों भिकाईयों की तरहा हमारे घर में पड़े रहते हो अरे आप दोनों को तो शर मानी चाहिए हमारे ही घर में आकर हमारे ही उपर अत्याचार करते हो देखो तो मा कैसे जुबान चल रही है इसकी, मुझ तो देखो ज़रा बंदरिया का अरे बंदर होगा तू, मैं तुझसे ज़ादा खुबसुरत हूँ, समझा, यकीन नहीं आता, तो शीशे में जाकर अपनी शकल दे मा, आप खड़ी ही रहेंगी या कुछ बोलेंगी भी, ये मेरी और आपकी इतनी बेज़ती कर रही है फिन सुहानी को एक जोर दार थपड़ मारती है, बकवास बंद कर लड़की और चुपचाप घर का काम कर नहीं तो तुझे और तेरी भीकारन मा को घर से धक्के मारकर बाहर निकाल दूँगी यहां खड़े होका साथ ज्यान मत बाट, चली जा यहां से गुष्टे में सुहानी वहां से चली जाती है, और जाते जाते सीमा को धक्का मार देती है मेरी मा को कुछ मत बोलना, वरना अंजाम अच्छा नहीं होगा तेरी इतनी हिमत तुने मुझे धक्का दिया, अब देख मैं तेरे साथ क्या करती हूँ आज तू मेरे हाथों से दिल्कुल नहीं बचेगी डर के मारे सुहानी वहां से भाग जाती है अरे भाग कर कहा जाएगी, वापस तो इसी घर में आएगी न देख तेरे आज हाथ पैर ना तोड़े, तो मेरा नाम भी सीमा नहीं भागी भागी सुहानी एक जंगल में पहच जाती है हे भगवान, ये मैंने क्या कर दिया, अब मैं कहा जाऊंगी अगर मैं उस घर में वापस गई, तो वो चुड़यल आंटी मुझे मार डालेगी और मा के बगएर मैं अकेले कैसे रहूंगी सुहानी की ये बात पेर पर बैठा हुआ एक जादूगर सुन लेता है अरे लगता है ये लड़के कुछ मुसीबत में है मुझे आज अपने जादू से इसकी मदद करनी चाहिए जादूगर अपने जादू से शुहानी के पास जाता है शुहानी उसे देखते ही दर जाती है मुझे माफ कर दो, प्लीज मुझे मत मारना मैं आपके सामने हाथ जोड़ती हूँ अरे बिटिया, मुझे से डरने की कोई जरूरत नहीं है मैं तुम्हे नुकसान नहीं पहुचाऊंगा मैं तो बलती यहां तुम्हारी मदद के लिए आया हूँ क्या, आप सच में मेरी मदद के लिए आये हैं? हाँ बेटा, बताओ मुझे, तुम्हारी समस्या क्या है? तुहानी जादुगर को वो सारी बाते बताती है अच्छा, तो तुम्हें लहंगे पहनना बहुत पसंद है अधिवो जादुगर, दो जादुई सोने चांदी के लहंगे की दो विशाल नदिया प्रकट करता है ये देखो बिटिया, तुम्हारे सामने दो लहंगे की नदिया है ये दोनो नदी कोई आम नदी नहीं है ये जादुई सोने चांदी के लहंगे की नदिया है एक नदी में चांदी और दूसरी नदी में सोने वाले लहंगे हैं जाओ, जाकर उन्हें ले आओ तुहानी नभी के पार जाकर दो जादुई लहंगे ले आती है बिटिया, ये चांदी वाला लहंगा तुम्हें बहुत सारी धन दौलत देगा और इस सोने वाले लहंगे से तुम जो चाहोगी तुमें हमेशा उसका उल्टा ही मिलेगा लेकिन बिटिया इसका प्रयोग कभी भी स्वार्थ के तौर पर मत करना नहीं तो ये दोनों लहंगे गायब हो जाएंगे इतना कहे कर जादू कर वहां से चला जाता है सुहानी दोनों लहंगों को लेकर खुशी खुशी अपने घर जाती है सुहानी उन दोनों लहंगों को देख कर बहुत खुश हो जाती है और उस लहंगे से अपने लिए एक छोटा सा घर मांगती है सुहानी के अतना कहते ही वहाँ पर एक बड़ा सा घर प्रकट हो जाता है जिसे देखकर सुहानी बहुत खुश हो जाती है अब मैं अपनी मा को यहाँ पर लेकर आऊंगी अब मैं और मेरी मा किसी की भी नौकरी नहीं करेंगे सुहानी अपने घर जाती है मा कहां है आप मा आईए मा मेरे साथ चलिए तबी वहाँ पर सीमा और उसका बेटा आ जाता है तो आ गई महरानी अब देख मैं तेरी डंडो से कैसी पिटा आई करती हूँ ए आंटी अपनी हद में रह और मुझे हाथ लगाने की कोशिश भी मत करना मैं यहाँ बस अपनी मा को लेने आई हूँ हमें इस घर में और खास कर तेरे साथ तो बिल्कुल भी नहीं रहना और हाँ अब हमें किसी की भी नौकरानी बनने की कोई जरूरत नहीं है सुहानी अपनी मा को लेकर वहाँ से चली जाती है ये तूने क्या किया बेटी अब हम कहा जाएंगे कहा रहेंगे बिटिया कम से कम सर रखने के लिए हमारे पास छत तो थी अब तो हमारे पास वो भी नहीं रही अरे मा आप बिल्कुल भी चिंता मत करो आप बस मेरे साथ चलो सुहानी अपनी मा को अपने बड़े से घर में लेकर जाती है मा ये हमारा नया घर है आपको यहां किसी भी चीज से कोई कमी नहीं होगी उसके बाद सुहानी अपनी मा को वो सारी बाते बताती है ये सुन कर सुहानी की मा बहुत खुश हो जाती है और दोनों मा बेटी अब खुशी खुशी उस घर में रहने लगी थी दोनों मा बेटी गरीब और ज़रुरतमंद लोगों की सहायथा करने लगी थी अब सुखानी भी एक बहुत ही अच्छे स्कुल में पढ़ाई करती थी एक दिन सीमा और उसका बेटा उन दोनों मा बेटी को लोगों की मदद करते हुए देख लेते हैं अरे मा इन भीकारियों के पास एतनों सारा पैसा कहां से आ रहा है जो ये लोगों में दान पुन्न कर रही है अरे ये तो मुझे भी नहीं पता बेटा एक काम करते हैं हम पता लगाते हैं कि इन भीकारियों को कौन सामाल हाथ लगा है एक दिन सीमा सुहानी का पीछा करती है और उसे जादूई लहंगे से धन दोलत मांगते हुए देख लेती है अच्छो जी तो इस महरानी को ये जादूई लहंगे मिले हैं अब मैं इसके ये लहंगे चुरा लूँगी उसके बाद मैं दुनिया के सबसे अमीर और अरग बन जाओंगी और फिर इन दोनों मा बेटियों को फिर से अपनी नौकरानी बना लूँगी इतना कहकर सीमा वहां से चली जाती है रात को सीमा उनके घर पर जाती है और सोने वाला जादूई लहंगा उठा लेती है और खुशी खुशी अपने घर लोटाती है अरे बेटा इध्वरा ये देख मैं क्या चुरा कर लाई हूँ फिर सी मा अपने बेटे को वो सारी बाते बताती है अरे वा मा मसा आ गया चलो अब जल्दी करो और इस लहंगे से कुछ मांगना शुरू करो फिर जादूई लहंगे मुझे खूब सारी धन दौलत दे और मैं दुनिया की सबसे अमीर औरत बन जाओं फिर जादूई लहंगे मुझे बहुत सारे अच्छे अच्छे स्टाइलिश और महंगे कपड़े दे और मैं दुनिया का सबसे हैंसम लड़का बन जाओं वो दोनों मा बेटे ये नहीं जानते थे कि जादूई सोने का लहंगा हमेशा उल्टा काम करता है दोनों मा बेटे खुशी के मारे नाचने लग जाते हैं तभी जादूई लहंगे से एक रोशनी निकलती है और सी मा दुनिया के सबसे गरीब औरक बन जाती है वहीरी तेश फटे कुराने कपड़ों के साथ दुनिया का सबसे बदसूरत लड़का बन जाता है उसके पाद जादूई सोने का लहंगा उड़कर वापस सुहानी के घर पर चला जाता है और वहाँ दोनों मा बेटे अब सड़क पर बैठ कर भीक मांगने लगे थे तो दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी ये कहानी अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी हो तो इससे जरूर लाइक करें साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बैल आइकन को दबाना ना भूलें मिलते हैं अगली वीडियो में धन्यवाद